हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का हमारे इस नए video में स्वागत है। दोस्तों आज के इस video में आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा, अगर आप अपने फ़ोन में कर लोगे ना तो आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन है like WhatsApp, Facebook, Instagram, Play Store, जितने भी एप्लीकेशन, सभी एप्लीकेशन के Background में आपका या फिर आपकी गर्लफ्रेंड का फोटो दिखने वाला है। जी हाँ यार, इतना यूनिक, इतना खूबसूरत लगता है ना, आप देखकर चौंक जाओगे। बहुत ही कमाल का ट्रिक आपको पता चलने वाला है आज के इस video में। तो चलो यार, बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं video को स्टार्ट। मेरा नाम है सत्यम और आप देख रहे हैं technical expert Baba YouTube channel. दोस्तों video पसंद आया तो video को एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिएगा ताकि हमारी वीडियोस की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपने फ़ोन में एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। एप्लीकेशन कैसे और कहाँ पर मिलेगा सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। जो भी आप ब्राउज़र यूज करते हो उसे आपको ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको गूगल पर सर्च करना है feedise dot com, F W D C E dot com, आपको इतना लिखना है और सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का वेबसाइट आएगा। स्क्रॉल डाउन करेंगे, सबसे नीचे आएंगे और यहाँ पर आपको एक जो है सर्च बार मिलेगा। ओके, तो यहाँ पर आपको क्या टाइप करना है, टाइमलेस, टाइमलेस, ओके, और इसे आपको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद आपके सामने ये दो नंबर जो आ रहा है इसके अंदर वो एप्लीकेशन मिल जाएगा। काफ़ी सीक्रेट है, इस एप्लीकेशन को जल्दी डाउनलोड कर लो, सबसे पहले डाउनलोड कर लो, नहीं तो ये कभी भी हट सकता है। ओके, तो बहुत ही सीक्रेट है, जरूर डाउनलोड कर लेना है। ओके, उसके बाद सिंपल आपको इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा आपके फ़ोन में। सिंपल यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है मोकअप ओवरले। ओके, आपको सबसे पहले तो इसे ऑन करना होगा। ऑन करने के बाद ये परमिशन मांगेगा, सिंपल यहाँ पर हम इसे परमिशन भी दे देंगे। सिर्फ उसके बाद हम बैक आएंगे। बैक आने के बाद यहाँ पर आपको करंट मोकअप दो बॉक्स मिलता है, पोर्ट्रेट लैंडस्केप। ओके, तो इसके अंदर आपको अपना फोटो या फिर गर्लफ्रेंड का फोटो जिसका भी रखना चाहते हो तो यहाँ पर आपको रख लेना है। लाइक जैसे मैं अपना फोटो रखने वाला हूँ तो मैं यहाँ पर अपना फ़ोटो डाल दिया। उसके बाद यहाँ पर आप अपनी गर्लफ्रेंड का या फिर किसी का भी फ़ोटो डाल सकते हो। तो मैं यहाँ पर अपना और मेरी सिस्टर का फ़ोटो है तो मैं उस फोटो को यहाँ पर डाल देता हूँ। मेरा और मेरी सिस्टर का फ़ोटो है तो मैंने यहाँ पर डाल दिया। और डालने के बाद यहाँ पर ऑपेसिटी मिलेगा, इसे आप कम ज़्यादा भी कर सकते हो। ओके, तो मैं इसे हम कर, कर देता हूँ थर्टी, थर्टी परसेंट मैं कर देता हूँ। उसके बाद आपको इसे कट करना है। कट करने के बाद आप कोई भी एप्लीकेशन ओपन करो, जैसे कि मैं यहाँ पर ओपन करता हूँ व्हाट्सअप को, तो व्हाट्सअप ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का आ चुका है। यहाँ पर देख सकते हो कि मेरा फोटो दिख रहा है।
अगर मैं यहाँ पर कोई और एप्लीकेशन ओपन करता हूँ, लाइक जैसे, अ, प्ले स्टोर को ओपन कर ले रहा हूँ। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि Background में मेरा फोटो दिख रहा है जो कि काफ़ी यूनिक लग रहा है। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करना, कोई भी अगर आपके फ़ोन में देखेगा ना हंड्रेड परसेंट आपसे ज़रूर पूछेगा कि एक बार कि आखिर ये आपने फ़ोन में कैसे सेटिंग किया। तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। मैंने आपको बता दिया कैसे डाउनलोड करना है, कैसे इसके अंदर सेटिंग करना है। ओके, तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये video काफी पसंद आया होगा। तो video पसंद आया तो प्लीज video को एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिएगा। मिलता है ऐसे कोई नए video के साथ, तब तक के लिए जय हिंद एंड टेक केयर।